नमस्कार बच्चों, जैसे कि हमारा जो पूरक सप्लीमेंट्री परीक्षा के एग्ज़ाम हुए थे, उनका रिज़ल्ट आने वाला है। उनका रिज़ल्ट हम कैसे चेक करेंगे और उनका रिज़ल्ट कब आएगा, ये पूरी जानकारी हम इस वीडियो पे देखेंगे। पहले हम गूगल या क्रोम ब्राउज़र पे आएँगे। जैसे ही इस पे आएँगे, यहाँ पे सर्च करेंगे M P B S E. जैसे ही इस पे सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक होम पेज पे खुल के आएगा, Madhya Pradesh board of secondary education. जैसे ही इस पे हम क्लिक करेंगे, होम पेज एक खुल के आएगा माध्यमिक शिक्षा मंडल का। इसमें और नीचे जाएंगे तो तीन ऑप्शन दिए हैं, शैक्षणिक परीक्षा परिणाम और विद्यार्थी सेवाएं। परीक्षा परिणाम पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ नोटिफिकेशन खुल के आ जाएंगे। यहाँ पे दो और नोटिफिकेशन खुल के आएंगी। ये जो नोटिफिकेशन दी हैं इनके ऊपर दो नोटिफिकेशन खुल के आएंगी, ट्वेल्थ सप्लीमेंट्री रिजल्ट 2022 और टेंथ सप्लीमेंट्री रिजल्ट 2022। जैसे ही हम जैसे ही ट्वेल्थ का स्टूडेंट जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेगा तो उसके सामने एक ऐसा पेज खुल के आएगा। जैसे ही उसमें वो अपना रोल नंबर और एप्लीकेशन नंबर फिल करेगा और सबमिट पे क्लिक करेगा, तुरंत ही उसका रिजल्ट स्क्रीन पे शो हो जाएगा। इसी तरह टेंथ का स्टूडेंट जैसे ही उस लिंक पे क्लिक करेगा, टेंथ सप्लीमेंट्री वाली लिंक पे, तो उसके सामने भी एक ऐसा होम पेज खुल के आएगा। वो अपना रोल नंबर डालेगा और एप्लीकेशन नंबर डालेगा और सबमिट पे क्लिक कर देगा। जैसे ही वो सबमिट पे क्लिक करेगा उसका रिजल्ट तुरंत ही स्क्रीन पे शो हो जाएगा। और हमारा रिजल्ट ये भी बता दें, हमारा रिजल्ट दो तीन दिन के अंदर ही आने वाला है, या दो अगस्त या तीन अगस्त तक आ जाएगा। और वो ऐसे अपना रिजल्ट तुरंत ही अपने मोबाइल पे देख लेंगे।